ओके, नेक्स्ट कंसेप्ट आता है जिसे हम कहते हैं exponential and the logistic growth. ये एक पॉपुलेशन ग्रोथ कर्व की तरह आप कह सकते हो कि दिस इज एन एग्जाम्पल, या फिर पॉपुलेशन ग्रो कैसे करती है इस बारे में हम यहाँ पे बात करते हैं। तो देखिए दो से लाइक दो यहाँ पे टाइप होते हैं, एक्सपोनेंशियल एंड लॉजिस्टिक। तो दो टाइप के ऑर्गेनिज्म मेनली देखने को मिलते हैं। एक वो ऑर्गेनिज्म जिनको माना जाता है कि वो अनलिमिटेड रिसोर्स में लाइक सर्वाइव कर रहे हैं, और एक ऑर्गेनिज्म को हम कहते हैं कि नहीं, वो लिमिटेड सोर्स में सर्वाइव कर रहे हैं। तो जिस ऑर्गेनिज्म के लिए हम ये एज्यूम करते हैं कि वो अनलिमिटेड रिसोर्स में सर्वाइव कर रहे हैं, मतलब ऐसा रिसोर्स, रिसोर्स कहने का मतलब है कि स्पेस हो गया, खाना हो गया, ठीक है। अनलिमिटेड कहने का मतलब है कि उस पर कितना भी फीड कर लो वो कभी ख़त्म नहीं होने वाला है, but that is not a exact case. तो एक्चुअल में एक्सपोनेंशियल ग्रोथ को हम एक हाइपोथेसिस के तौर पे मानते हैं, क्योंकि this is not a reality. हाँ, एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व कुछ स्मॉल ड्यूरेशन ऑफ टाइम के लिए देखा जा सकता है, but long duration of time के लिए नहीं देखा जाता है, क्योंकि सीधी सी बात है कि किसी भी चीज़ पे फीड किया जाए उसका नंबर कभी ना कभी कम होता है, but still for a initial basis of time we use to consider exponential growth curve. तो यहाँ पे ये हाइपोथेसिस हम एज्यूम करते हैं कि रिसोर्सेज आर अनलिमिटेड और वो कभी ख़त्म नहीं होंगे। जो organism exponential growth curve show करते हैं वो अपने रिप्रोडक्टिव पोटेंशियल यानी इंट्रिंसिक रेट ऑफ इंक्रीज के अकॉर्डिंग ग्रो करते हैं, यानी अपने मैक्सिमम पोटेंशियल तक वो ब्रीड करते हैं। अगर उनकी कैपेबिलिटी है कि वो 200 ऑर्गेनिज्म को जन्म देंगे, वो 200 ऑर्गेनिज्म को जन्म देते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं है कि हाँ वो कम ऑर्गेनिज्म को जन्म देंगे। जैसे कि ह्यूमन बींग्स में होता है कि अगर उनकी कैपेबिलिटी कितने भी ऑर्गेनिज्म को जन्म देने की हो, लेकिन वो कितनों को पाल सकते हैं उसके अकॉर्डिंग वो जन्म देते हैं। लेकिन इन ऑर्गेनिजम्स में ऐसा नहीं होता है, वो जितनों को जन्म दे सकते हैं, जितने की उनके पास कैपेबिलिटी है, they use to give birth to that number of offsprings. इसके अलावा ये जे शेप का ग्रोथ कर्व शो करते हैं, यानी ऐसा कुछ टाइम वर्सेस पॉपुलेशन साइज, जिसको कि हम एन से रिप्रेजेंट करते हैं। अगर इसका ग्राफ प्लॉट करते हैं तो ये ग्राफ ये दिखा रहा है कि एक्सपोनेंशियल, यानी ये कभी इसका सैचुरेशन नहीं आ रहा है। इसे हम कहते हैं एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व, ठीक है। और इसका अगर हम फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला आता है D N by D T, यानी change in the population is equals to R N. R क्या हो गया? आर हो गया इंट्रिंसिक रेट ऑफ इंक्रीज। अगर सिंपल भाषा में कहा जाए what is intrinsic rate of increase, तो जितना बर्थ रेट हुआ और जितना डेथ रेट था, okay, make sure I am calling it a rate, not number of birth. इस बात का याद रखिएगा, रेट निकालना दैट इज बर्थ रेट और बर्थ अलग-अलग होता है, ठीक है। तो रेट हमें जो है कितना पॉपुलेशन है उसके बेसिस पे निकालना होता है, और बर्थ नंबर बोला है तो ऐसे बोल सकता है कि चार लोगों की डेथ हो गई, पाँच लोगों की डेथ हो गई, लेकिन रेट बोलेगा तो रेट का वैल्यू चेंज हो जाएगा, it will be exactly a rate. तो आर जो है that is intrinsic rate of increase, ये क्या होता है, birth rate minus death rate, okay. तो ये हो गया जिसे हम पर कैपिटा बर्थ रेट कहते हैं, पर कैपिटा डेथ रेट कह सकते हैं हम, ठीक है। तो ये हो जाता है D N by D T equals to R N. D N by D T को अगर हम आर को यहाँ पे सब्सिट्यूट कर दे बी माइनस डी से, तो हम इसको B minus D into N लिख सकते हैं। अगर इसका एक एक्सपोनेंशियल फॉर्म देखें तो ये वाला फॉर्मूला चला आता है इसके एक्सपोनेंशियल फॉर्म में, ठीक है। अगर इसके बाद हम स्विच करते हैं लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व पे। लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व क्या होता है, हम ये ग्रोथ कर्व जो भी पॉपुलेशन शो करती है उसे हम बोलते हैं लॉजिकल ग्रोथ कर्व शो कर रही है, क्योंकि this is what the reality is. यहाँ पे ये अज्यूम किया जाता है कि रिसोर्सेस लिमिटेड है, यानी टाइम के साथ साथ वो रिसोर्सेस कम हो जाएँगे। यहाँ पे जो पॉपुलेशन ग्रो करती है वो अपनी कैरिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग करती है, मतलब जिस इकोसिस्टम में वो रह रही है वो इकोसिस्टम कितने लोगों को स्पेस और फूड प्रोवाइड कर सकता है उसके अकॉर्डिंग पॉपुलेशन ग्रो करती है, ठीक है। तो इसलिए हम कहते हैं it depend upon the के कैरिंग कैपेसिटी के अकॉर्डिंग ग्रो करती है। कैरिंग कैपेसिटी का मतलब होता है कि एट अ टाइम एक इकोसिस्टम या एक इन्वायरमेंट कितने लोगों को that is space and resources provide कर सकता है जीने के लिए। This type of growth show S shape curve. इस टाइप का जो ग्रोथ वाला पॉपुलेशन होता है वो एस शेप का कर्व देता है, यानी कुछ ऐसा। इसका मतलब क्या हुआ कि जब नंबर कम था पॉपुलेशन का टाइम के साथ साथ, और जब नंबर कम था तो उन्होंने कुछ टाइम तक बहुत अच्छा ग्रो किया, एक्सपोनेंशियली ग्रो किया, लेकिन जैसे जैसे नंबर ज़्यादा हुआ ये जो है सैचुरेट होने लगे, यानी क्या हो गया ये कैरिंग कैपेसिटी तक, मतलब मान लीजिए कि इस इकोसिस्टम में सिर्फ चार सौ लोग रह सकते थे, तो जब इनका पॉपुलेशन चार सौ हो गया तो देखिए ग्रोथ क्या हो गया, सैचुरेट हो गया, स्टैटिक हो गया, क्योंकि इससे ज़्यादा अब लोग यहाँ नहीं रह सकते हैं। तो इनके पास एक लिमिट होती है कि बस इतना ही ग्रो करना, इससे ज़्यादा नहीं। लेकिन आप इस केस में देखिए यहाँ पे कोई लिमिट नहीं है। तो this is what the difference between the logistic and exponential growth curve. Next है the greatest population growth rate is achieve at half of the carrying capacity. एक पॉपुलेशन का हाईएस्ट ग्रोथ रेट यानी सबसे ज़्यादा वो ग्रो कब करेगा, वो होता है half of the carrying capacity. जब एक पॉपुलेशन हाफ होती है, मतलब चार सौ अगर कैरिंग कैपेसिटी है, जब पॉपुलेशन का साइज दो सौ रहेगा तब पॉपुलेशन की ग्रोथ रेट सबसे हाई देखी जाएगी, ठीक है। फॉर्मूले की बात करें तो इसका फॉर्मूला होता है D N by D T equals to R N K minus N upon K, ठीक है। यहाँ पे के सब्सटीट्यूट कर दिया गया है, this is the formula.
N यहाँ पर पॉपुलेशन साइज है, D N by D T change in population size है per unit of time, K is the carrying capacity and R is the intrinsic rate of natural increase. तो ये हो गया exponential and logistic growth curve का एक basic difference. Fine, next topic is ecotoxi ecotoxicology. Okay, ecotoxicology क्या है? It is the study of effect of toxin chemicals on bio, uh, biological organisms, especially at the population, community, ecosystem and biosphere level. It is the multidisciplinary field with, uh, which integrate toxicology and ecology. तो हमारे इकोसिस्टम को अफेक्ट करने वाले ऐसे बहुत से टॉक्सिक केमिकल्स हैं जो पॉपुलेशन, कम्युनिटी, इकोसिस्टम सबको अफेक्ट करते हैं। उसकी स्टडी को हम इकोटॉक्सिकोलॉजी कहते हैं। और ये किसकी वजह से हो सकता है? किसी भी टाइप के नेचुरल एंड सिंथेटिक पॉल्यूटेंट्स के कारण हमारा जो इकोसिस्टम है उसमें टॉक्सिसिटी दैट इज प्रिवेल कर सकती है या फिर इंटेंसिफाई हो सकती है। ओके, लास्ट में आते हैं कुछ प्रोटोकॉल्स। इन्वायरमेंट में पाए जाने वाले ऐसे कौन-कौन से प्रोटोकॉल्स हैं, क्योंकि ये भी कंजर्वेशन प्लान का ही पोर्शन हो जाता है। तो प्रोटोकॉल्स में पहले आता है काइटो प्रोटोकॉल्स। ये बताता है लाइक ये प्रोटोकॉल इसलिए बनाए गए हैं ताकि कुछ इन्वायरमेंट रिलेटेड इशू के लिए कुछ स्टेप्स लिया जा सके। तो जो काइटो प्रोटोकॉल है वो मेनली इस बात पर फोकस करता है कि ग्रीन हाउस गैसेस को कम करना है, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या करता है, ये फोकस करता है substance that deplete the ozone layer. तो ऐसे सब्सटेंस की यूज को कम करना जो कि ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहे हैं। बॉन कन्वेंशन किस पे डील करता है? जो माइग्रेटरी स्पीसीज होती हैं, that is convention on the conservation of migratory species of a wild animals, aim to conserve terrestrial, marine and the avian migratory species throughout their range. तो जो माइग्रेटरी स्पीसीज होती है, मतलब कि जो अलग-अलग सीजन में अलग-अलग एरिया में माइग्रेट कर जाते हैं, जैसे हम बोलते हैं पलायन कर जाना, उन ऑर्गेनिजम्स को या उन बर्ड्स को या एनिमल्स को दैट इज कंजर्व करने का काम करता है Bonn convention, that is agreement. Next आता है सिटीज। सिटीज क्या करता है? सिटीज एक्चुअल में इंडेंजर्ड स्पीसीज को डायरेक्टली प्रोटेक्ट करता है, ठीक है। और ये कैसे कर सकता है? It seeks to reduce the economic incentive to poach endangered species and destroy their habitat by closing off the international market. और अगर कहीं किसी एरिया में इस इंडेंजर्ड स्पीसीज का इलीगल तरीके से मार्केट में बिजनेस किया जा रहा तो उससे भी रोकने का काम करता है, दैट इज सिटीज। फिर आता है Paris agreement. Paris agreement actual में green house gas emission mitigation and adaptation से डील करने का काम करता है। फिर आता है CBT, that is the convention on biological diversity. ये किस पे फोकस करता है? The conservation of biological diversity and thus the sustainable use of component of the biological diversity. यानी कि जो भी हमारे पास आज के टाइम में जो रिसोर्सेस है उसका इस तरीके से इस्तेमाल हो कि जो हमारी आने वाली जनरेशन है वो भी उसका यूज कर सके, तो हमें सस्टेनेबल यूज करना बताता है, दैट इज सीबीडी।
Next that is your Basel convention. Basel convention क्या करता है? ये हजार्डियस जो वेस्ट होते हैं और उनका डिस्पोजल होता है उसके मूवमेंट को, उसके डिस्पोजल एक्टिविटी को कंट्रोल करने का काम करता है। स्टॉकहोम कन्वेंशन क्या करता है? It work on the persistent of organic pollutant, aim to eliminate and restrict the production and use of persistent organic pollutant. ऐसे पॉल्यूटेंट जो कि इन्वायरमेंट में बहुत लंबे टाइम तक परसिस्ट कर सकते हैं, उसके यूज को मेनली कम करने का या रोकने का काम करता है स्टॉकहोम कन्वेंशन, ठीक है। और अगर यूज हो रहा है तो उसे एलिमिनेट करने के लिए स्टेप्स लेता है। Okay, so with this we are done with the ecology portion, और नेक्स्ट वीडियो में हम कुछ और पोर्शंस के बारे में बात करेंगे। So till then take care and keep learning.
Knowledge का दामन छूना हुआ आसान, फिर चाहे हो लेक्चरशिप या पीएचडी का अरमान।
हमारे पास है आपके हर एक मुश्किल का समाधान, हम पूरा करवाएंगे आपका हर वो अरमान।
Vedemy लेकर आया है detail course for CSIR 2024 examination. मिलेगा यहां आपको सब कुछ।
न्यू पैटर्न के lectures, one to one doubt clearing session, PDF notes और भी बहुत कुछ।
Vedemy, क्योंकि हर सपना हमारा है अपना। Enroll now and visit Vedemy website and download the app from Play Store.
Use करिए कोड वेद twenty for getting the twenty percent discount. Vedemy, educating.
Vedemy, educating India.